नहीं कटाती। कभी-कभी दुपट्टा सर पर लेके रखें, क्योंकि दुनिया बहुत ख़राब है, आप पर बद नज़र रखती है। अब किसी का जीवन साथी देखने में बेहद खूबसूरत है, सुशील है, पढ़ा लिखा है, वह घर की जिम्मेदारियों को बहुत अच्छे से निभाता है, पर लोगों लोग जो होते हैं ना, वो आप पर अच्छी निगाह नहीं रखते। आप में थोड़ी सी क्वालिटीज़ हों, लोग जलते हैं, क्योंकि उसका कारण ये है कि उनके घर में ये चीज़ घटती नहीं, वो आपकी चीज़ को देख देख के, आपकी खुशियों को देख के देख के, आपके जीवन साथी को देख देख के परेशान हो जाते हैं। तो ये मर्द के लिए उसकी औरत पे लागू होगा। अगर उसकी औरत हो सके तो कोशिश करें कि दुपट्टा लेकर रखें रखें। हाँ, अगर आपका जीवन साथी मॉडर्न है, उनको कुछ कार्यस्थल पर जाना पड़ता है तो वहाँ कुछ ड्रेस कोड है, उसको भी फॉलो करना पड़ता है, तो आप कोशिश करिए कि गले में छोटा सा स्कार्फ ज़रूर रखें। और जब कभी भी मौका मिले, रिश्तेदारी में जाएं, सामाजिक दौरे पे जाएं, आप जो भी ड्रेस लें, यानी कि उसके साथ या तो स्टॉल के साथ कभी-कभी अपना सिर ढक्का करें या आप चुनरी के साथ अपना शरीर ज़रूर ढक्का करें, ख़ास तौर पर बुज़ुर्गों के आगे। क्योंकि जब शुक्र और केतु का भी एक तारतम्य बैठता है, अच्छी कंडीशन में होकर मिलते हैं संस्कारों के रूप में, तो भी केतु उच्च होता है। केतु उच्च होने का मतलब यही है, शुक्र दो ग्रहों से बना है, राहु और केतु। जब जब हम उसमें से केतु को उच्च करेंगे, केतु के हालात अच्छे करेंगे, तो शुक्र के हमको अच्छे फल मिलेंगे। इसके अलावा हमारे घर की गृहिणियाँ, स्त्रियाँ, बहन, बेटियाँ क्या करती हैं कि अपने बालों को खुला रखती हैं। देखिए, जितना हो सके उतना कम अपने बालों को खुला रखें, क्योंकि औरत औरत ऐसी नाजुक चीज़ है, औरत ऐसी नाजुक चीज़ है कि जिस पर हवाए बद, बलाए बद का असर बहुत जल्दी होता है, यानी कि नेगेटिव एनर्जी औरत की तरफ बहुत भागी हुई जाती है। उसमें एक कारण ये है कि मासिक धर्म, मासिक धर्म के कारण यानी कि औरत की शरीर की बनावट कुछ एनर्जी ऐसी होती है कि जो नेगेटिव एनर्जी है उसकी तरफ भागी जाती है। और जब बाल खुले होते हैं औरत के, हमारे शास्त्र भी ये कहते हैं, तो नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव उस औरत पे ज़्यादा रहता है और घर से बरकत और सुख शांति, प्यार, मोहब्बत, इश्क ख़त्म हो जाता है। तो औरतों को क्या चाहिए कि अपने बालों को जितना हो सके बांध के रखें, तो ये उनके लिए बहुत ही शुभकारी होगा। इसके अलावा हम बात करें तो कुछ चीज़ों का ख़ास तौर पर ध्यान रखें कि अपने घर की सजावट को उम्दा रखें। घर आपका जैसा मर्जी हो, हर चीज़ अपने ठिकाने पर हो।
अपने बेड पे कभी भी आप कभी भी आप नीले रंग की चादर, लाल रंग की चादर, लाल रंग की इसलिए कि कई बार किसी का मंगल बद होता है, मतलब नेगेटिव होता है, तो वो चादर अगर आप अपने बेड पे बिछाएंगे तो वो आपके लिए अच्छी नहीं होगी। तो कोशिश करें वाइट कलर की चादर या ब्लैक एंड वाइट चादर या ब्राउन कलर की चादर या पिंक कलर की चादर या ब्लैक मिक्स हुआ कोई रंग, उसकी चादर आप अपने बेड पर बिछाएं तो बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। तो कपड़ों का मैंने आपको बता दिया कि कट्टे फट्टे बिल्कुल नहीं पहनने। इसके अलावा एक जो चीज़ सामाजिक तौर पर हमारे में देखने आती है, देखने में आई है मुझे, वो ये है कि जब भी किसी के घर में प्रियजन की, प्रियजन किसी भी की मृत्यु हो जाती है, तो जब उस इंसान को उसके अंतिम क्रियाक्रम के लिए शमशान ले जाया जाता है, तो हमारे घर की स्त्रियों का कई बार उस व्यक्ति से लगाव होता है, लगाव तो होता ही है उस व्यक्ति के साथ, तो वो अपने आपे से बाहर हो जाती हैं, यानी कि गमगीन हो जाती हैं। और इस गमगीन माहौल में वो बेचारी जानती नहीं है कि वह सिवे में, सिवा उसको बोलते हैं जहाँ पर मुर्दे को लिटाकर जलाया जाता है, लकड़ियों पे लिटाकर, तो वो सिवे में प्रवेश कर जाती हैं, एंटर कर जाती हैं। अब वो जो मुर्दा जलाने की जगह है वहाँ नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव सबसे ज़्यादा रहता है, क्योंकि वो आठवां घर है। आठवां घर मंगल बद का है। मंगल बद यानी कि नेगेटिव एनर्जी। लाल_किताब में मंगल बद को जिन और भूत का दर्जा भी दिया गया है। तो मैंने पहले भी आपको कहा कि औरत का शरीर बहुत नाजुक होता है, उस पर इस चीज़ों का असर बहुत जल्दी होता है। हमारे देश में आज ही, आज भी कुछ ऐसे समुदाय हैं जो अपने घर की स्त्रियों को कभी भी शमशान घाट में नहीं लेके जाते। लेकिन हाँ, आज के समय में समाज बदल रहा है और हमें हमेशा समय के साथ चलना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि अपने घर की औरतों को दबाइए, उनकी भावनाओं की भी कदर कीजिए, वो जैसा जीवन चाहती हैं उनको उनके मुताबिक ज़रूर दीजिए, क्योंकि भगवान ने उनको भी हमारे बराबर के अधिकार, हमारे बराबर का शरीर, हमारे बराबर के जज्बात दिए हैं। तो मैं यही कहूँगा अपने देश की बहू बेटियों को और माताओं और बहनों को, आप शमशान जाइए अगर आपका कोई प्रियजन चला गया है इस दुनिया से, पर ये ख्याल रखिए कि आप हमेशा अपने बालों को उस समय बांध के जाइए। आप सुहागन हैं, आप चुनरी लेके जाइए, और पर वो चुनरी बिल्कुल पूरी सफ़ेद ना हो, ये चीज़ का ख्याल रखिएगा। उसमें लाल बूटी थोड़ी बहुत रहनी चाहिए या किसी भी अदर कलर की। तो अपना सिर बांधते हुए अपने बालों को चुनरी से ज़रूर ढकिए, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार शमशान में राख उड़ रही होती है, वो आपके सर पर पड़ती है। औरत के सिर में कभी सवा नहीं पहनी चाहिए, पड़नी चाहिए, क्योंकि उसकी बदनामियां हो जाएंगी और बलाए बद का असर उसके ऊपर यानी कि भूत प्रेत का साया आएगा। अगर आपको मासिक धर्म है तो आप कभी भी, कभी भी भूल कर भी शमशान मत जाइए। और सिवे में जाने का, यानी कि उस मृत्यु शैया जहां मुर्दा लटाया जाता है वहां पर तो जाने का प्रयास बिल्कुल ना कहे करें। पर आज के समय में हमारे समाज की स्त्रियां इस चीज़ को नज़रअंदाज कर रही हैं, पर इसको नज़रअंदाज ना करें, नहीं तो इसकी बहुत भारी कीमत आपको चुकानी पड़ सकती है। आप जब भी मासिक धर्म में हो, कभी भी आपको शमशान नहीं जाना, इस चीज़ का ख्याल रखना है। और वहाँ से चलने से पहले अपने सिर पर पानी का छींटा मारना है, फिर ही शमशान से बाहर निकलना है। कई बार कई स्त्रियां ऐसे ही निकल जाती हैं और घर आते ही स्नान करना है, ये ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा जब भी आप मासिक धर्म में हो, कभी भी मंदिर में प्रवेश मत करिए। मतलब अगर आपने अगर घर में मंदिर बनाया है तो उसमें पूजा पाठ बिल्कुल ना करिए। कई स्त्रियां इस चीज़ का ध्यान नहीं रखती, तो इस चीज़ का ध्यान रखें, इससे भी आपके घर की बरकत उड़ जाएगी, शुक्र खराब हो जाएगा। कभी भी मंदिर ना जाएं, कभी भी सत्संग में ना जाएं, कभी भी कभी भी किसी के धार्मिक आयोजन में बिल्कुल मत जाएं। इसके अलावा आज के समय में स्त्रियां एक चीज़ भूलती जा रही हैं, उसके कारण घरों से बरकत उड़ रही है। वो ये चीज़ है कि सूर्य डूबने के बाद कई स्त्रियां अगर किसी के घर मृत्यु हो गई है तो उसका अफसोस करने लग पड़ती हैं, उस पर चर्चा करने लग पड़ती है। शाम का समय शनि और राहु का है, उस समय में कभी भी किसी का अफसोस नहीं किया जाता था। पुराने समय में इस चीज़ का ध्यान बड़े बुजुर्ग बहुत रखते थे, पर आज के समय में कुछ हालात ऐसे हो गए, कुछ लोग क्यों ये चीज़ें भूलते जा रहे हैं, जिसके कारण उनको काफ़ी दुष्प्रभाव उठाने पड़ रहे हैं, खुद के ऊपर भी, अपने जीवन साथी के ऊपर भी, अपने बच्चों के ऊपर भी। तो कभी भी शाम ढलने के बाद, सूर्य अस्त होने के बाद किसी भी के घर अगर कोई मृत्यु हुई है तो उसका अफसोस, उस पर चर्चा बिल्कुल ना करें। तो ये कुछ सावधानियां थी शुक्र को ठीक करने के लिए। ये टेवे से बाहर की बातें हैं। अकेला टेवा आप कहें कि हम शुक्र का उपाय कर लें तो ठीक हो जाएगा, नहीं। जो आप गलतियां कर रहे हैं, मेरा फ़र्ज़ है आपको वो सब बताना, आपको गाइड करना, क्योंकि हम उन ऋषि मुनियों की संतान हैं जिन्होंने निस्वार्थ भाव से समाज के कल्याण के लिए कार्य किया। ऐसी मैं आशा करता हूं कि आपको मेरी बातें ये समझ आई होंगी। अगर कोई बात आपकी समझ नहीं आई तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, या मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप मुझे वो व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं प्रयास करूंगा, मेरा शेड्यूल थोड़ा बिजी रहता है, मैं प्रयास करूंगा कि आपके उस उत्तर का जल्द से जल्द जवाब दूं। पर इन चीज़ों का ध्यान रखिए, परमात्मा आपको बहुत अच्छा शुक्र से भरा हुआ, यानी कि ऐश अच्छी वाली, ऐश वाला जीवन, सुख समृद्धि वाला जीवन और इसके अलावा इश्क व मोहब्बत, जिसका कारक शुक्र है, प्रेम का कारक शुक्र है, उससे भरा हुआ जीवन दे। तो इसी मंगल कामना के साथ मैं अपनी वाणी को यहीं पर विराम देने जा रहा हूं और जाने से पहले कहूंगा कि आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक व शेयर करें ताकि ज्योतिष के प्रेमियों तक इस वीडियो की जानकारी ज़रूर पहुंचे। चैनल को सब्सक्राइब करें अच्छा लगे तो। इसी के साथ राम राम।